आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार पहलाग आज मैं स्वेटर बनाने वाली हूं उनका स्वेटर जो की स्मॉल साइज का है जो लोग डुबले पत्ले हैं उनके लिए मैं यह स्वेटर बना रही हूं और इस स्वेटर का पूरा मेजरमेंट लाई हूं आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी इसकी इपना करें और पूरा देखें तभी आपको पता लगेगा स्मॉल साइज में कितने फंदे डालने हैं इस स्वेटर को बनाने में मैंने 10 नंबर की सलाईयों का प्रियोग किया है और इसका उन जो है बिलकुल नॉर्मल है न जादा मोटा है और न जादा पतला है इसलिए मैंने इसमें 10 नंबर की सलाईय का प्रियोग किया है आप लोग भी 10 नंबर की सलाईय का प्रियोग करें और बॉर्डर में 90 फंदे डालें, जब आपका बॉर्डर पूरा हो जाएगा, तो उसमें 10 फंदे बढ़ा लें, इस प्रकार आपके 110 फंदे हो जाएंगे, लेडिस कार्डिंगन में आगे के दो पल्ले बनाने पड़ते हैं, मैंने दो पल्ले बनाए हैं, इस्मॉल साइज का इस स्वेटर है, तो पहले पल्ले में मैंने 65 फंदे डाले हैं, 14 फंदे की मैंने पट्टी बनाई है, टोटल मैंने 65 फंदे डाले हैं, बॉर्डर में भी मैंने 65 फंदे डाले हैं और आगे बिलकुल फंदे बढ़ाए नहीं सेम फंदे बॉर्डर और सेम फंदे उपर रखें इसी प्रकार हमने दूसरा पल्ला भी बना लेना है बॉर्डर में भी 65 फंदे डालने हैं और उपर भी 60 कार्डिगन में मैंने बगल में पांस, तीन, दो, एक ऐसे करके फंदे मारे हैं बाजू बनाने के लिए बाजू के बॉर्डर में 45 फंदे डालने हैं मतलब 45 फंदे डालने हैं और जब बॉर्डर पूरा हो जाएगा तो उसमें 5 फंदे बढ़ा देने हैं इस परकार आपके 50 फंदे हो जाएंगे और फिर उसके बार हर 4 और 5 फंदे में बाजू के दोनु त एक फन्दा बढ़ाना है यह तो आप चोथी सलाईम में बढ़ाएं यह आप 5 civ कि आपका बाजु कूरा हो जाएगा आपको लगेगा कि भाजु हो गया है तो कि बाजू को जब आप ना पेंगे अपने हाथ के अनुसार तो पूरा होने तक इसमें 90 फंदे होने चाहिए जब बाजू पूरी हो जाएगी तो आप जो है आज दिन के फंदे मार दें इसमें कोई भी कटिंग नहीं की है मैंने और वैसे ही पूरा बाजू में फंदे मार दे हैं और जब हम सिलेंगे तो वैसे ही कटिंग जैसी आ जाती है यदि आप कॉलर वाला कार्डिगन बनाएंगे तो कॉलर बनाने के लिए आपको 150 फंदे उठाने हैं मतलब 115 फंदे उठा लेने हैं यदि आप गोल बगला बनाना चाहते हैं तो आपको 90 फंदे उठा लेने हैं मतलब 90 फंदे उठा लेने हैं इस प्रकार आपका कार्डिगन प्यार हो जाएगा बहुत सुन्दर बहुत बढ़िया और बहुत फिट यह स्मॉल साइज का कार्डिगन का मेजर्मेंट है अब मैं आपको बताऊंगी मीडियम साइज का जब आप कार्डिगन बनाएंगे तो उसका मेजर्मेंट क्या है अगली वीडियो में मैं मीडियम साइज का मेजर्मेंट लाऊंगी तब तक के लिए नमस्कार पहला वीडि देखें और सब्सक्राइब चरूर करें